हाय हेलो नमस्कार। हम सबको पता है दोस्तों कि SBI clerical notification आ गया और काफ़ी लोग ऐसे हैं कि दे वर गोइंग थ्रू कि कौन से स्टेट से डालें। बहुत सारे चीज़ें ऐसी होती है जहाँ पे अ, हम सबको देखना पड़ता है। हो सकता है कि वो एलपीटी का इशू हो या हो सकता है कि एक स्टेट से हम बिलोंग कर, करते हैं लेकिन वो एक्सपेक्टेड वैकेंसी उतनी नहीं है, तो आजू बाजू स्टेट जहाँ से हमको अ, अ, डालना चाहिए वो वहीं से हम डालने का प्रयास करते हैं। तो I hope कि जो भी चीज़ें आपने अ, अभी तक डिसाइड करना था, यू आर ऑलमोस्ट डन और अभी आपने शायद फॉर्म फिल कर लिया होगा। और अगर आपने फॉर्म अभी तक फिल नहीं करा है तो प्लीज़ जाके फॉर्म फिल कर लीजिए। एक टेंशन रहता है हम सभी को कि यार कहाँ से भरूँ, कैसे भरूँ, तो इस इन सब चीज़ों पे विराम लगा देना बिल्कुल आवश्यक है क्योंकि अभी प्रिपरेशन मोड में हमको आना पड़ेगा। इस वाले वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा कि जब मैंने एग्जामिनेशन क्रैक किया था तो मैंने क्या चीज़ ऐसा किया था कि अम, बहुत ईजिली मैंने इस एग्जामिनेशन को क्रैक कर पाया था, तो उसके बारे में मैं आप सभी के सामने जिक्र करूंगा। सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता दूं कि ये बहुत प्रेस्टिजियस एग्जामिनेशन है। SBI clerical हो या SBI का कोई भी एग्जामिनेशन होता है, काफ़ी प्रेस्टिजियस माना जाता है। एक SBI junior associate होना, वो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि आपने लगभग RRB PO को भी क्रैक कर दिया है। तो इस, आ, इस औहदा में इस चीज़ को रखा जाता है। तो दोस्तों मैं आप सभी को यही कहना चाहता हूँ कि इस एग्जामिनेशन को सबसे पहले तो हमको हल्के में लेना नहीं चाहिए। यहाँ पे नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो कट कट टू कट जो मैं एक शब्द यूज़ करता हूँ, कट टू कट स्ट्रेटेजी के बारे में यहाँ पे आप सभी के सामने चर्चा करूँगा। I know कि अभी इस बीच बहुत सारे ऐसे एग्जामिनेशंस होंगे, हो सकता है कि आपका मेंस एग्जामिनेशन हो एंड ऑल that, right. लेकिन ये देखते हुए कि हम एज्यूम कर लेते हैं कि नवंबर को एग्जामिनेशन होगा, तो हमारे पास अभी भी पचास दिन अभी भी हमारे सामने दिख रहा है। देखिए, कोई भी एग्जामिनेशन को आप टारगेट कर रहे हैं ना, आपको एटलीस्ट पचास दिन देना पड़ेगा। एक जो हमेशा मैं बोलता हूँ कि वन एग्जाम वन टारगेट। भले इस बीच में कोई एग्जामिनेशन आ रहा है बहुत अच्छी बात है, आप दे रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपके जहन में एक एग्जामिनेशन पहले से सोच के रखना पड़ेगा कि हाँ यही एग्जामिनेशन मेरा अल्टीमेट टारगेट है। ठीक है, आपका कौन सा अल्टीमेट टारगेट है कमेंट के बॉक्स में बिल्कुल लिखिएगा। तो मेरे हिसाब से अगर कोई एम कर रहा है SBI junior associates को, तो I believe कि उसके लिए आपको एटलीस्ट फिफ्टी डेज देना पड़ेगा, है ना। यहाँ पे स्ट्रेटेजी में डिस्कशन शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि मैं यहाँ पे आपको कुछ ऐसे सोर्सेस भी बताऊंगा जहाँ से आपको अपनी प्रैक्टिस करनी चाहिए। ठीक है, शुरू करते हैं इस वीडियो को। हम सबको पता है सबसे एड ऑन एडवांटेज यही है SBI junior associates के एग्जामिनेशन में कि यहाँ पे कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपको इंग्लिश में इतना लाना ही पड़ेगा। आपका अगर मैथ्स अच्छा है, आपका अगर Reasoning अच्छा है, तो वहाँ पे आप जितना मार्क्स आप वहाँ पे बटोर लो, ताकि आपका जो दूसरा सेक्शन अगर आपका कमज़ोर भी है ना तो आप अच्छा कर सकते हो। इंग्लिश की बात कर रहा हूँ।
तो यहाँ पे तीन सब्जेक्ट्स आते हैं, मैथ्स, Reasoning और इंग्लिश। ऑन एन एवरेज भी सभी में चल रहा है, तो आप एम कर सकते हो अभी से एटलीस्ट कि आपके हर एक मॉक टेस्ट में पचहत्तर अस्सी यहाँ तक का स्कोर आना चाहिए, क्योंकि अभी जितने सारे आपने एग्जामिनेशंस दिया है ना, वो फ्लो को आपको पूरा at the end of your selection तक आपको मेंटेन करना है। बहुत अच्छा फ्लो आपने पकड़ा हुआ है, बहुत सारे ऐसे एग्जामिनेशंस को आपने दिया, अब आगे वाले जो एग्जाम है उसको भी वही फ्लो में मेंटेन करके आगे बढ़िए, ठीक है। मॉक टेस्ट आपको डेली देना पड़ेगा। मॉक टेस्ट ऐसा कुछ नहीं है कि आप छोड़ दें। अब कई लोग बोलेंगे कि सर हम पढ़ाई तो करते हैं पहले, अब देखो बहुत आपने पढ़ाई कर लिया है, आपने I B P S R R B P O दिया, I P S R B clerk दिया, I B P S clerk दिया, I P S P O दोगे, उसके बाद जाके तुम SBI Clerk दोगे। प्रीलिम्स की ही बात कर रहा हूँ, तो प्रीलिम्स के लिए मेरे को लगता है कि आपने प्रिपरेशन अच्छे से कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रीलिम्स की पढ़ाई के लिए आपको एक्स्ट्रा नहीं करना है, आप अभी सीधा मॉक टेस्ट पर लग सकते हैं। पचास दिन एटलीस्ट वेरी हैंडसमली पचास मॉक टेस्ट आपका आराम से हो जाना चाहिए। इसी बीच मैं आप सभी को कुछ वीडियोस में बताया हूँ कि RRB PO मेंस के लिए, RRB Clerk मेंस के लिए लोग परेशान हो रहे हैं General अवेयरनेस को लेके। आपको परेशान नहीं होना है, परेशानियां तब, तब बढ़ती है जब हम उसको डेली नहीं पढ़ते हैं। एटलीस्ट आप आधा घंटा, बीस मिनट से लेके आधा घंटा डेली करंट अफेयर्स को अभी से स्टार्ट कर लो। वो भले आपके प्रीलिम्स के सिलेबस में नहीं आ रहा है, लेकिन हम सबको पता है SBI Clerk क्या करता है। मेंस एग्जामिनेशन अगर मान लो, अ, अब होना है तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं देता है, दस दिन पंद्रह दिन, ऐसे ही हमने इंस्टेंसेस देखा हुआ है। तो वो वर्स्ट के सिनारियो में हम ना पहुंचे, तो उसके लिए हमको डेली थोड़ा थोड़ा बीस मिनट थर्टी मिनट्स, बीस मिनट थर्टी मिनट्स ऐसा करके हमको पढ़ाई कर लेना चाहिए। General अवेयरनेस की बात कर रहा हूँ। And the most important thing what I feel is mentality. आपकी मेंटलिटी बड़ी साफ होनी चाहिए दोस्तों, बड़ी क्लियर होनी चाहिए कि हाँ ये एग्जाम को ही मैं टारगेट कर रहा हूँ। अब बीच में क्या है कि अब S S C C G L का नोटिफिकेशन आ गया, लोग डालेंगे उसमें, नो इश्यू, आप डाल सकते हैं, लेकिन वो आपकी जोनर नहीं है, नहीं है वो जोनर, क्योंकि आपने उस चीज़ के लिए पढ़ाई कहाँ किया है। अक्टूबर एट उसका last date of fill, filling the application form है, आप जाके डाल सकते हैं। लेकिन मेरा कहना यह है कि जहन में हमेशा बिठा लो कि हाँ दिस इज़ माई एग्जाम, ये मेरा एग्जाम है, उसी चीज़ को आपको पढ़ना पड़ेगा। तो आइए मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट दे रहे हैं उसके अलावा आपको क्या करना है, आइए मैं आपको इस वाले वीडियो में बताता हूँ, जो कि सिर्फ SBI Clerk ही नहीं, आने वाले एग्जाम्स IBPS PO के लिए, इवन मेंस एग्जामिनेशन के लिए भी जितने भी सारे एग्जाम्स हैं, IBPS RRB Clerk, IBPS RRB PO, IBPS PO, SBI Clerk, SBI PO, जो आने वाले साल में भी एग्जामिनेशन होगा या अभी जो एग्जामिनेशन हमको पाइपलाइन में दिख रहा है, आपको यहाँ से पढ़ना चाहिए। आइए मैं आप सबको बताता हूँ। हाँ, मैं जिस किताब के बारे में मैं आप सभी को बता रहा था, ये है दिशा पब्लिकेशन का ये किताब। दिशा पब्लिकेशन का इस बार, अ, जो आप प्रैक्टिस करोगे तो प्लीज़ आप इसी बुक से ही प्रैक्टिस करो, क्योंकि मैंने आप सबको बता दिया कि डेली आपको क्या करना है, डेली आपको एक मॉक टेस्ट लगाना है। मॉक टेस्ट के बाहर आप सभी को यही सब चीज़ें ही करना है। ऑफलाइन मटेरियल का आपको ढेर सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना है तो आपको कहाँ से मिलेगा, ऑफलाइन ही मिलेगा। तो यहाँ पे जो 85 कम्बो वाला एक पैकेज है, जो Reasoning आएगा, मैथ्स आएगा, इंग्लिश का किताब मेरे पास है और मैथ्स जो आएगा, यहाँ पे ना चार सेट ऑफ बुक्स मिलेंगे, पूरा के पूरे अपडेटेड हैं 2022 के पेपर्स के साथ, ठीक है। ये जो है यहाँ पे ऑलमोस्ट 23 टॉपिक्स, ऑलमोस्ट नहीं पूरा 23 टॉपिक्स मिलेगा।
जो टॉपिक्स हमारे एग्जाम से पूछे जाते हैं वही टॉपिक्स आपको यहाँ पे दिख जाएगा। 85 पेपर्स है यहाँ पे, 4400 प्लस क्वेश्चंस इसी बस Reasoning किताब में ही है। फुल्ली सॉल्व्ड है, ऑथेंटिक सॉल्यूशंस हैं, डिटेल्ड सॉल्यूशन है, 100% सॉल्यूशन है और एररलेस भी है। और इसका जो सॉल्यूशन का जो लैंग्वेज है ना वो काफ़ी आपको आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। चलिए मैं आपको अंदर बता देता हूँ। ये एग्जाम बस SBI Clerk ही नहीं, SBI PO हो जाए, IBPS PO हो जाए, जितने भी तमाम एग्जाम्स हैं उसके लिए कारगर होगा। आप प्रैक्टिस करो, लेकिन ऑफलाइन भी प्रैक्टिस करना जरूरी है आज के डेट में। तो ये जो है बेस्ट आप सभी के लिए किताब है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, एक चैप्टर उठा के दिखा देता हूँ दोस्तों। लेट्स से ब्लड रिलेशन का 51 से 68 पेज में दिया गया है, आपने 51 से उठा दिया। ये देखो ब्लड रिलेशन के क्वेश्चंस। मैंने आप सभी को हमेशा मैंने प्रिपरेशन के टाइम में बताया है कि आ, आपको जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस करना चाहिए। ये किताब ना आप प्रैक्टिस करते करते ना प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस आपको दिख जाएंगे यहाँ पे। तो ये जैसे SBI Clerk 2010 में पूछा गया था, SBI Clerk 2011 में पूछा गया था, ये इस तरीके का है, ठीक है। और पूरे एम्पल इतना क्वेश्चंस आपको दिया है ना दोस्तों कि आप घर बैठ के बस प्रैक्टिस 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 ही करेंगे, इतने सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। तो सॉल्यूशन भी देखिए कितना डिटेल्ड सॉल्यूशन में यहाँ पे समझाया गया है, अच्छे तरीके से आप चीज़ को समझ सकते हैं, ठीक है। ये सिर्फ इंग्लिश Reasoning इस, इसे, इसी के लिए नहीं है, मैथ्स के लिए भी है और पूरे चार सेट आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो जो भी है, इंग्लिश हो गया, Reasoning हो गया, General अवेयरनेस के क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। तो आप जाइए इस किताब को खरीदीजिए, लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और बाकी किस तरीके से प्रिपरेशन करना है आप मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं, मैं आपको डिटेल्ड जो है बताते रहूँगा। आप अच्छे से एक शेड्यूल बनाइए घर पे और जितने सारे स्ट्रेटजीज आपको मैं आप सभी को प्रोवाइड करवा रहा हूँ, ये सारे के सारे आप चीज़ों को जो है सीरियसली लीजिए और कहीं ना कहीं आपको हेल्प करेगा। ये रिजल्ट जो है अचानक नहीं दिखता है, वो ड्यू कोर्स ऑफ टाइम पे ही दिखता है। बाकी जो किताब जो है उसका जो रेफरेंस लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, वहाँ पे जाके आप खरीद सकते हैं। मिलता है नेक्स्ट वाले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, शबा खैर, लव you, अपने सेहत का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। नमस्कार।